वेलकम डेटा इंटर्प्रेटेशन इस टेबुलर डियाई में आप समों का स्वागत है ये डियाई सेट 8 दिसंबर को आईवीपियर्स क्लर्क प्री का जो एक्जाम चंपन हुआ उसके मेमरी बेस्ट कुश्चिन्स पर अधारित है आसान डियाई है आपने जितना कुछ पढ़ा है इसके बाद कोई दिक्कत होने का सवाली नहीं है लेकिन निव स्टूडन जो लगातार प्रप्रेशन शुरू कर रहे हैं उनको समझ में आना चाहिए आईए हमने बात करते हैं what should be the best approach कम से कम calculation करते हुए कैसे solve किया जाए आईए माई डियर स्टूडन्स मैं अमर कुमार सिंग अमर सर अन अकैडमी पर भी हूँ जो एक free learning app है मैंने यहाँ पर ठेरों lessons और courses बनाये हैं जो bank, ssc और railway exam के लिए बहुत ही लावदायक हैं इनका लाव उठाने के लिए आप download करें अन अकैडमी learning app सबसे पहले हम दो इसको समझते हैं टैबल क्या है फिर solve करेंगे directions given below table shows the number of cakes of five different types sold by a shopkeeper on four different days देखिए एक shopkeeper इन four days में Saturday, Sunday, Monday and Tuesday में इन five types के cakes बेजता है तो कितने sell करता है उसका number दिया है आसान data है, operate धंग से करना है, कम समय में solve करना है मैं question number three से सूर करता हूँ ताकि space बनता जाएगा solve करने के लिए the number of cakes of type D and E sold together on Tuesday is what percent of the number of cakes of type A and B sold together on Sunday मैं बताता हूँ, third number जो question है, इसमें क्या है D and E type के cakes जो Tuesday को sell किये गए है D and E, यानि कि 44 plus 30, यानि कि 44 plus 30, ये कितना पर्षंट थे, ये कितना पर्षंट थे, किसका उसके साथ हमनो fraction form करेंगे A and B sold together on Sunday, Sunday को A and B, ये 35 plus 65, ये तो 100 हुआ, ये 74 हुआ, तो हम 74 पर्षंट क्यों न बोलें 74 पर्षंट क्यों न बोलें, से इस अंसर, ठीक है, ये समझ गया है इसके बाद, next question आई, second number question, second number question देखिये, what is the average number of cakes, average number of cakes of type C, रुप जयाई, type C, of type C, तो average इद रुगा न, sold by shopkeeper, on Saturday, Sunday and Tuesday, Saturday, Sunday and Tuesday, जो best way है, assume करने का, इससे 10 लेके इससे दे दीजे, 45 न हो जाए, 3 लेके 1 डिस्टिबूट कर दीजे, 46 न हो जाए, answer, बताता हूं कैसे, second number question, ये 35 है, ये 48 है, और ये 55 है, average का मतलब होता है, equally distribute करें, तो कितना पढ़ेगा, हमने क्या किया, इसे 45 बनाके, कहा, minus 10, और इसे भी 45 बनाके, plus 10, यानि ये cancelled, अईस 48 को 40 बनाके, plus 3, average 45 हो चुका है, 3 को सबू में बाटेंगे, तो कितना मिलेगा, यानि 46 is answer, is answer, ठीक है, समझ में आ गया होगा, चलिए, अगला question, next, और इसका जो first question है, इसको अभी देखते हैं, first question क्या है, what is the ratio of number of cakes of type B, sold by the shopkeeper on Saturday and Monday together to the number of cakes of type E, sold by him on the same days, देखिए, दो type के जो cakes हैं, B and E के बारे में बात हो रही है, और ratio के बारे में बात हो रही है, देखिए, B के बारे में बात हो रही है, E के बारे में बात हो रही है, और ratio के बारे में बात हो रही है, Saturday and Monday, और same days में E का भी, तो B का Saturday and Monday में 28 plus 16 है ना, और E का भी, E का भी, Saturday and Monday में, Saturday and Monday में, कितना है E का, 38 plus 29 है ना, इसको add करना में बड़ी दिक्कत होती है, 40 और 30 बोली, 70 and 3 less 67, ऐसे बोली ना, और ये तो समझ में आही रहा है, 88 है, 88 है, 88 है, 88 is to 67, यारी बे is the answer, ठेक है, समझ में आगया होगा, आई, अब हम लोग, next question क्यों देखते हैं, इसमें भी 5th number पहले करते हैं, ठेक है, if the number of cakes of type F, F तो है नहीं, मतलब कोई और है F type, कहीं relation होगा, sold by the shopkeeper in given four days, यानि जैसे type A है four days में, B है, ऐसे F पह है, मालूम नहीं, any four days में, is 25% more than the number of cakes sold by type D, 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 D in all the given days, then find the cakes sold by the type F in all the given days, कहें का मतलब क्या है, D में जो दिया है ने, D में, बताता हम, ये 50, 42, 24, and 44, ये जितना होगा, इसको आप 25% बढ़ा दीजिए, जो आएगा, वही F है, कितना आएगा, ये हमारा कुछ सुनू, यानि इसको sum कर ले, sum कैसे करें, कैसे करें, इसे six दे दें तो 50 हो जाए, इसे eight दे दें तो 50 हो जाए, eight and six, 14, यहाँ से लेके दे दें, तो 160 होके 200 न हो जाए, 200 न हो जाए, नहीं समझे, बताता हम, मेरा कहना है, कि ये जो 24 है ना, इस में से, ये तो 50 है ही, इसे भी 50 बना देते हैं, eight दिया, इसे भी 50 बना देते हैं, six दिया, 14 दे लिया, तो 10 बचा, तो यही हुआ ना, यही हुआ ना, और इस 160 को, यानि ये जो 160 है, इसको 35 बढ़ाएंगे तो कितना होगा, 25 बढ़ेगा, तो क्या ये 200 ना होगा, बुली बुली, calculation ऐसे ही करना बढ़ेगा, question तो आसान है, लेकिन, लेकिन, अगर सही दंग से calculation करते हैं, तो उसका उपना benefit है, इसके बाद आजाए, next question क्योंग, next question है, 4th number, what is the difference between the total number of cakes of all the given types sold by shopkeeper on Monday and the total number of cakes of all the given types sold by the shopkeeper on Tuesday, बनाऊंगा, वो तो ठीक है, लेकिन आप जानते हैं, क्या कहा गया, question कहा गया कि Monday को इन सभी 5 types की जो cakes हैं, उनका sum, और Tuesday को जो सारे types के cakes हैं, उनका sum, उसका difference बताई, क्यों बताएं, क्यों sum करें, individual देख लेते हैं, एक particular direction को positive मानते हैं, निच्छे वाले को positive मानते हैं, positive मानते हैं का मतलब, increase हुआ तो plus, decrease हुआ तो minus, plus 8 और minus 6 तो plus 2 रह गया, plus 15, 17 हो गया, plus 1, 18 हो गया, plus 20, 38 हो गया, answer है, ऐसे solve करना था, देखाता हूं, यह जो Monday है ना, और यह जो Tuesday है, यह है 38, यह है 60, यह है 40, यह है 24, यह है 29, और नीचे यह है 46, 54, 55, 44 और 30, हमें दिखता है, इधर की और, इधर की और, इधर की और, इधर की और, plus 8, और यह, minus 6, तो इसका value जो आएगा, वो हम plus 2 क्यों न बोलें, क्यों न बोलें, हां बोलने से confusion होगा, plus 2 क्यों न बोलें, यहाँ पर plus 15 क्यों न बोलें, यहाँ पर plus 20 क्यों न बोलें, plus 1 क्यों न बोलें, 15, 17, 18, total 38 क्यों न बोलें, so the difference is 38, बोलिया, अशा बना रहा है, ठेक है, मुझे उमीद है कि इस session को आपने enjoy क्या होगा, especially new students, जो नया preparation शुरू कर रहे हैं, beginners हैं, how to proceed, वैसे तो मेरा कहना है, आप सारे chapters के playlist में चरे जाएए, और उसको ढंग से देखिए, serially, आप पास नहीं करेंगे, टॉप करेंगे, all the best.